नमस्कार दोस्तों, मैं नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों 2024 में किसी भी उम्र का Birth Certificate बनाना बहुत ही आसान हो गया है। अब आप किसी भी उम्र का Birth Certificate को बना सकते हैं और Birth Certificate बनाने के लिए अब आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। घर बैठे अपना मोबाइल लैपटॉप के माध्यम से मात्र पांच मिनट में Birth Certificate को बना सकते हैं और खुद से ही उसे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो कैसे Birth Certificate के लिए आवेदन किया जाता है, क्या इसका PROCESS है, सारा कुछ इस वीडियो में हम कंप्लीट बताने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों बिना कहीं गए घर बैठे Birth Certificate Online बनाने के लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है सर्विस प्लस, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है रजिस्टर, रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन का एक पेज ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे अपना आईडी पासवर्ड को क्रिएट करना है, उसके लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है। सबसे पहले यहाँ पे अपना फुल नेम को टाइप करना है, यहाँ पे अपना एक ईमेल आईडी को टाइप करना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर को टाइप करना है, यहाँ पे अपना मनपसंद का स्ट्रॉन्ग पासवर्ड को क्रिएट करना है, जो एग्जांपल में यहाँ पे बताया गया है। इस प्रकार से आपको पासवर्ड को क्रिएट करना है। यहाँ पे अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम को सिलेक्ट कर लेना है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाएगा, ओटीपी को आपको फिलअप करना है। उसके बाद फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट सक्सेसफुली हो जाता है। अब आपको इस पोर्टल पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे लॉगिन आईडी नंबर को टाइप करना है। लॉगिन आईडी में अपना ईमेल आईडी को यहाँ पे टाइप करना है, यहाँ पे पासवर्ड को टाइप करना है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है अप्लाई फॉर सर्विस के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस पोर्टल पे जितना भी सर्विस ऐड है यहाँ पे ऑल सर्विस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ से आप जो है कि अप्लाई भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए बहुत सारे पेज भी देखने के लिए मिल जाता है। नेक्स्ट वाले पेज पे क्लिक करके आप नेक्स्ट पेज पर जाकर दूसरा सर्विस यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो अगर आप Birth Certificate Online बनाना चाहते हैं और खुद से ही डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पे सबसे पहले स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है। जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद इस स्टेट में जितना भी सर्विस अवेलेबल है यहाँ पे ऑल सर्विस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ से आप जो हैं कि डेथ सर्टिफिकेट के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से आप जो है कि अगर आप शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो अर्बन के लिए Birth Certificate के लिए यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। या फिर अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं यानी रूरल एरिया का Birth Certificate बनाना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है Birth Certificate रूरल, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो चलिए हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। Birth Certificate Online बनाने के लिए इस प्रकार के एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। इस फॉर्म को सही तरीके से फिलअप करना है। इस फॉर्म में अपना लीगल इंफॉर्मेशन को देना होगा। फॉर्म को फिलअप करते समय किसी भी प्रकार का आपको मिस्टेक से भी गलती नहीं करना है, नहीं तो आपका Birth Certificate यहाँ से नहीं बनेगा, रिजेक्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है, बच्चा का कब जन्म हुआ है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं 2004 का। उसके बाद यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे चाइल्ड का नाम को टाइप करना है। अगर बच्चा का नाम मालूम नहीं है या फिर नहीं रखे हैं तो इस वाले कॉलम को आप छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद इस बॉक्स में अपना फादर्स नेम को फुल नेम टाइप करना है। इस बॉक्स में फादर का यूआईडी नंबर को टाइप करना है। इस बॉक्स में अपना मदर्स नेम को फुल नेम यहाँ पे टाइप करना है। इस बॉक्स में मदर्स का यूआईडी नंबर को टाइप करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। इस बॉक्स में बच्चा का जन्म का माता पिता का यहाँ पे फुल एड्रेस को फिलअप कर लेना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे परमानेंट एड्रेस को फिलअप कर लेना है। तो यहाँ पे जो भी परमानेंट एड्रेस है यहाँ पे आपको दे देना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट के नेम को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे अपना एरिया का पिन कोड नंबर को टाइप करना है। स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे आपको फिलअप करना है जन्म स्थान, जिस घर में जन्म हुआ है उस घर का पूरा पता, अस्पताल संस्था का नाम आपको यहाँ पे देना होगा। तो यहाँ पे आपको दे देना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे आपको फिलअप करना है माँ के निवास का शहर या गांव का नाम को यहाँ पे आपको देना है। उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट करना है क्या यह एक शहर है या गांव है। तो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है, अगर शहर है तो शहर, अगर गांव है तो गांव को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है, जिला के नेम को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे अपना धर्म को सिलेक्ट करना है, हिंदू हैं या मुस्लिम हैं या ईसाई हैं, जो भी हैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। फादर्स कितने पढ़े लिखे हुए हैं उसके बारे में यहाँ पे टाइप करना है, माता कितने पढ़ी लिखी है यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे पिता का व्यवसाय के बारे में आपको यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे माता का व्यवसाय के बारे में यहाँ पे आपको टाइप करना है। इस बॉक्स में विवाह के समय माता पिता की आयु यहाँ पे टाइप करना है। इस बॉक्स में टाइप करना है इस जन्म के समय माता पिता की आयु पूर्ण वर्षों में यहाँ पे आपको टाइप करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे आपको टाइप करना है इस बच्चे सहित अब तक माँ से जीवित जन्मे बच्चों की संख्या कितनी है, यहाँ पे आपको जो है कि टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट करना है वितरण की विधि। अब यहाँ पे सिलेक्ट करना है डिलीवरी के ध्यान का प्रकार का।
यहाँ पे टाइप करना है बच्चा का जब जन्म हुआ था कितना वजन था, यहाँ पे किलोग्राम में आपको दे देना है। उसके बाद यहाँ पे गर्भावस्था की अवधि सप्ताहों में आपको यहाँ पे देना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है, ये सब फिलअप करने की जरूरत नहीं है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद जमा करना, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। उसके बाद सबमिट सक्सेसफुली हो जाता है और आपको एक रिसिप्ट मिल जाता है और आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाता है, उसको डाउनलोड करके रख लेना है। उसके बाद फिर आपको कुछ दिन तक वेट करना है। जैसे आपका Birth Certificate बन जाता है तो फिर आपके मोबाइल नंबर पर इंफॉर्मेशन दे दिया जाता है। इस Birth Certificate को डाउनलोड करने के लिए स्टेटस चेक करने के लिए थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है व्यू स्टेटस के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, इस पे क्लिक करना है। जो आपको रेफरेंस आईडी नंबर मिला है, यहाँ पे रेफरेंस आईडी नंबर टाइप के गेट डाटा के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने स्टेटस ओपन हो जाएगा। अगर बन जाता है तो यहीं से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस पोर्टल पे Birth Certificate बनाने के लिए अगर आपका स्टेट का सर्विस अवेलेबल है तो इस तरीका से आप बना सकते हैं।